Hello dear students, welcome to Shivkirpa study point and I am your Kripa ma'am. Dear students, हम अपनी हनीकॉम्ब बुक का सेकंड चैप्टर कर रहे हैं। चैप्टर का नाम है ए गिफ्ट ऑफ chappals. इसके जो पिछले पार्ट हैं वो हम पिछली वीडियोस में कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक दिए गए हैं, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो जो हमारा चैनल है वहां पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से भी आप देख सकते हैं। प्यारे बच्चों, कल हमने देखा था कि जो, अ, मीना, मृदु और रवि थे, उन्होंने अपने घर से एक चप्पलों का जोड़ा भिखारी को दे दिया था, जिसके पैरों में बहुत सारे छाले पड़े हुए थे ना, उस भिखारी को उन्होंने एक चप्पलों का गिफ्ट कर दिया था। आज हम देखेंगे कि वो चप्पल किसकी थी और जब उन्होंने वो चप्पल उन भिखारी को दे दी तो उसके बाद उनके घर पे क्या हुआ था। ये अपना लेसन स्टार्ट करें उससे पहले आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप पढ़ने में इतने मशगूल हो जाते हो कि वीडियो को लाइक करना ही भूल जाते हो। जल्दी से लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो अपने चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। Let's start our lesson. The music master come out of the house. जब उन्होंने बच्चों, अ, बच्चों ने अपनी जो चप्पलें थी वो भिखारी को दे दी थी और भिखारी वहाँ से चला गया था, उसके बाद क्या हुआ? The music master come out of the house. जो संगीत वाला मास्टर था, म्यूजिक मास्टर, कम आउट बाहर आया, ऑफ द हाउस घर से, and look an unappreciative look. Unappreciative look का मतलब होता है बिना सराहनीय, असराहनीय लुक, असराहनीय तरीके से देखा। At the three of them, उन तीनों को, sitting quietly under the tree, जो चुपचाप बैठे थे पेड़ के नीचे, प्लेइंग मार्बल्स, मार्बल कंचे, कंचे खेल रहे थे। Then he searched for his chappals in the veranda. Then तब, ही सर्च्ड फॉर उसने खोजना जारी किया, वह खोजने लगा, ही chappals अपनी चप्पलों को, इन द बरामदा बरामदे में, where he had put them जहां उसने वह निकाली थी, रखी थी। Lali he called after a few moments, few moments थोड़ी सी देर में, थोड़ी ही देर में, ही कॉल्ड वह बोला, Lali. She hurried up to him, she hurried up, hurried up होता है जल्दी से आना, टू हिम उसके पास, वह जल्दी से उसके पास आई। Have you seen my chappals, क्या तुमने मेरी चप्पल देखी है? My dear मेरी प्रिय, आई रिमेम्बर मुझे याद है, हैविंग केप्ट देम हेयर मैंने उसे यहीं रखा था।
Ravi, Mridu, Meena silently watched Lali. Ravi, Mridu और मीना साइलेंटली वॉच्ड, चुपचाप देख रहे थे लाली, लाली को। एंड द म्यूजिक मास्टर, और संगीत वादक जो मास्टर था उसे देख रहे थे। Searched every corner of the बरामदा, जो कि सर्च कर रहे थे, खोज रहे थे, एवरी कॉर्नर प्रत्येक कोने में, ऑफ द बरामदा, बरामदे के। ही स्क्योर्ड अराउंड, उन्होंने चारों तरफ घूम के देखा। लुकिंग ओवर द रेलिंग, जो रेलिंग थी उनकी तरफ जाते हुए। And crouching near the flower pot to look between them. Crouching मतलब होता है झुकना, नियर द फ्लावर पॉट, जो फ्लावर पॉट थे, फूलदान थे, उनके पास, टू लुक बिटवीन दम, उनके बीच में देखने के लिए। ब्रांड न्यू देवर, वे ब्रांड न्यू थी, एकदम नए ब्रांड की थी। I went all way of Mount Road to buy them, मैं गया था पूरे ब-, माउंट रोड पर, मैं पूरे माउंट रोड पर घूमा था, टू बाय देम, उन्हें खरीदने के लिए। ही वेंट ऑन सेइंग, वह कहता ही गया। They cost a whole month's fees, उनकी कीमत थी, कॉस्ट मीन कीमत, उनकी कीमत थी ए होल मंथ्स फीस, एक पूरे महीने की फीस के बराबर, उनकी कीमत पूरे महीने के फीस के बराबर थी। डू यू नो, क्या तुम जानती हो? सून, जल्दी ही, Lali went to tell her mother, Lali went गई, इन अंदर, टू टेल हर मदर अपनी माँ को बताने के लिए। रुक्मणी अपीयर्ड, अपीयर माने प्रकट होना, आना। तो रुक्मणी आई लुकिंग हार्स्ड, जो हार्स दिखाई दे रही थी, हार्स मीन्स होता है परेशान, लुकिंग हार्स्ड जो परेशान थी, विद पाती फॉलोइंग हर, और पाती उसको फॉलो करती हुई उसके पीछे पीछे वहां आई। वेयर कुड यू देवी, वे कहाँ हो सकती हैं? It's really quite upsetting to think someone might have stolen them. It really quite upsetting, ये सच में अपसेट करने वाला है, दुख, दुख देने वाला है। टू थिंक सोचना, someone might have stolen them, किसी ने उन्हें चुरा लिया है। So many vendors came to the door. Vendor का मतलब होता है जो बिना ही वजह से गलियों में जो घूमते रहते हैं उनको बोला गया है, यहाँ सेंस भिखारी से ली गई है। सो मैनी वेंडर्स, बहुत सारे भिखारी, कैम टू द डोर, दरवाजे पर आते हैं। वरीड पाती, पाती ने चिंतित होकर कहा। Rukmani caught sight of Ravi, Mridu and Meena. Rukmani ने, काच साइट का मतलब होता है नजर डालना, रुक्मणी ने मृदु, मीना और रवि पर नजर डाली। सिटिंग अंडर द ट्री, जो पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। हैव यू चिल्ड्रन, क्या बच्चों तुमने, सी बिगेन, उसने शुरू किया। एंड दी देन, और तब, सीइंग दे वर They were curiously quiet. Curiously quiet mean वे एकदम शांत थे, उत्सुकतावश शांत होना। वेंट ऑन मोर स्लोली, वह थोड़ा और धीरे बोलने लगी। Seen anyone lurking around the veranda? Seen, क्या तुमने देखा है? एनीवन, किसी एक को भी। लर्किंग, लर्किंग का मतलब होता है चोरी छिपे, छिपे कहीं पे आना, चुपचाप घूमना। क्या तुमने किसी को चुपचाप बरामदे के पास आते हुए देखा है? A shape, a sharp V shaped line, एक तीखी तेज V shaped line had formed, बन गई थी, बिटवीन हर आईब्रोज, उसकी आईब्रो के बीच में, उसकी भौहों के बीच में एक वी शेप की लाइन बन गई थी। Another shy, another straight, tighter and one appear in place of her usually soft pleasant mouth. Another straight, दूसरी थी वो सीधी थी, टाइटर कठोर प्रतीत हो रही थी, in place of her usually soft and pleasant mouth, उसका जो हमेशा से सॉफ्ट रहने वाला और खुश रहने वाला चेहरा था उस पर जो कठोर कठोरता थी वो दिखने लगी थी। रुक्मणी वाज एंग्री, रुक्मणी गुस्से में थी। Thought Mridu was with a shiver, shiver होता है कपकपाहट, कंपकपी लेना, ठीक है। Thought with Mridu with a shiver, Mridu ने कपकपाते हुए सोचा, she would not be so upset if she knew about the poor beggar with sores on his feet, she try to tell herself. She would not be so upset, वह इतनी उदास नहीं होती। इफ यदि, शी न्यू वह जानती, अबाउट द पुअर बैगर उस बेचारे गरीब भिखारी के बारे में। सोर्स, सोर्स मीन्स भी यहाँ छाले ही होता है भाई, ठीक है। सोर्स छाले पड़े हुए थे, ऑन हिज फीट जिसके पैरों में। अगर उसे उस गरीब भिखारी के बारे में पता होता तो वह इतनी उदास नहीं होती। She try to tell herself, उसने अपने आप को समझाने की कोशिश की। किसने की थी? मृदु ने। नेक्स्ट देखिए, टेकिंग ए डीप ब्रीथ, एक गहरी सांस लेते हुए, शी क्राइड, वह चिल्लाई, Rukmani there was a beggar here, Rukmani there was a beggar here, यहाँ एक भिखारी आया था। पुअर थिंग, बेचारा गरीब। He had such boils on his feet, यहाँ बॉयल का मतलब भी छाले ही होता है। ही हैड सच बॉयल्स, उसके बहुत सारे छाले पड़े हुए थे, ऑन हिज फीट, उसके पैरों में। सो तो क्या हुआ? सैड रुक्मणी ग्रिमली, रुक्मणी ने गुस्से में कहा। तो टर्निंग टू रवि, रवि की तरफ मुड़ते हुए, You gave the music master chappal to that old beggar who turn up here. You gave, तुमने दे दी, द म्यूजिक मास्टर चप्पल, जो म्यूजिक मास्टर है उसकी चप्पलें, टू दैट बेग, ओल्ड बैगर, उस बूढ़े भिखारी को, हु टर्न अप हेयर, जो यहाँ आया था। Childrens these days grunted Pati. पाती ने चुपचाप कहा कि चिल्ड्रंस दीज डेज, आजकल के बच्चे भी। Amma, didn't you tell me about Karan who gave away everything he had? Amma, didn't you tell me, क्या तुमने मुझे नहीं बताया था, अबाउट करना, करण के बारे में, हु गेव अवे एवरीथिंग, जिसने सब कुछ दे दिया था, ही हैड, जो उसके पास था, इवन हिज गोल्ड इयरिंग्स, यहाँ तक कि अपने जो सोने के बाले थे वो भी दे दिए थे। He was so kind and generous, वह बहुत दयालु था और उदार था, जेनेरियस उदार, काइंड दयालु। Silly snapped Rukmani, silly means मूर्ख, स्नैप्ड डांट लगाना, फटकार लगाना। सिली मूर्ख, स्नैप्ड रुक्मणी, रुक्मणी ने डांट लगाई। Karna did not give other people's thing, Karna जो करण था वो किसी दूसरे लोगों की चीजें नहीं देता था। He had only gave away his own, वह केवल अपनी ही चीजें दे-, देता था। But my chappals would not have fitted the beggar's feet. But लेकिन माई chappals, मेरी चप्पलें, have would not have fitted, पूरी तरह से फिट नहीं हो रही थी, टू दैट बेगर्स फीट, उस भिखारी के पैरों में। रवि रस्ड ब्रसली ऑन, रवि कहता ही गया, ब्रसली बिना ड-, डरे हुए कहता गया। And Amma, if they did fit would you not really have minded. If they did fit, अगर वह सही आ जाती उसके पैरों में, अगर वो फिट हो जाती, would you really not have minded, तो क्या तुम मुझे वास्तव में कुछ नहीं कहती। रवि सेड रुक्मणी, रुक्मणी ने कहा, रवि वेरी एंग्री नाउ, जो कि अब बहुत गुस्सा हो चुकी थी, गो इनसाइड दिस मिनट, अभी अंदर चले जाओ, दिस मिनट अभी के अभी, गो इनसाइड अंदर चले जाओ। She hurried indoors and brought out Gopu Mama's hardly worn new chappals. She वह ह्यूरिड जल्दी से, इंडोर्स अंदर गई, घर के अंदर गई, एंड ब्रोट आउट और लेकर के आई, Gopu Mama's hardly worn, Gopu मामा की बहुत कम पहनी हुई, हार्डली वार्न बहुत कम पहनी हुई, न्यू chappals नई चप्पलें। दीज शुड फिट यू, ये तुम्हें फिट आ जाएंगी। सर श्रीमान जी, प्लीज पुट दीज ऑन, कृपया इन्हें पहन लीजिए। आई एम सो सॉरी, मुझे बहुत खेद है। My son has been very naughty, मेरा जो लड़का है वो बहुत नोटी है। नोटी मीन्स शरारती, मेरा बेटा बहुत शरारती है। The music master's eyes light up, music master की आंखें चमक उठी थी।
He put them on, उसने उन्हें पहन लिया। Trying not to look too happy, trying कोशिश करते हुए, नॉट टू लुक ना दिखाई दे, टू हैप्पी बहुत खुश, हैप्पी खुश, टू हैप्पी बहुत खुश। वेल, ठीक है, आई सपोज मैं सपोज करता हूँ, आशा करता हूँ, दीज विल हैव ये जो चप्पलें हैं, टू डू काम चला दें, मैं सपोज करता हूँ इनसे काम चल जाएगा। These days children have no respect for elders. These days इन दिनों, चिल्ड्रंस हैव बच्चों के पास, नो रिस्पेक्ट कोई रिस्पेक्ट नहीं है, कोई आदर नहीं है, फॉर एल्डर्स बड़ों के लिए। व्हाट टू डू क्या कर सकते हैं। ए हनुमान इनकारनेट, हनुमान का इनकारनेट अवतार, ये हनुमान का अवतार है। Only Rama can save such a naughty fellow, केवल भगवान राम, केवल राम ही सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं सच ए नोटी फेलो ऐसे शरारती बच्चों को। रुक्मणी आइज फ्लैश्ड, रुक्मणी की जो आंखें थी फ्लैश्ड वो चमकने लगी। She did not seem to like Ravi being called a monkey. She did not seem उसे अच्छा नहीं लग रहा था, टू लाइक रवि को ऐसा कहना, कॉल्ड ए मैंकी एक बंदर, उसे अच्छा नहीं लग रहा था कि कोई रवि को बंदर कहे। इवन ए होली मंकी, यहाँ तक कि एक पवित्र बंदर, उसे अच्छा नहीं लग रहा था जब रवि की तुलना उसने हनुमान से की थी। She stood stiff and straight by the front door. She stood वह खड़ी थी, स्टिफ एंड स्ट्रेट अकड़ी हुई और सीधी, स्टिफ अकड़ी हुई और स्ट्रेट सीधी, बाय द फ्रंट डोर जो सामने का दरवाजा था उसके ऊपर। It was clear she wanted him to leave quickly, ये साफ था, इट वाज क्लियर ये साफ था, she wanted him to leave quickly वह चाहती थी कि वह जल्दी से चला जाए। When he had clattered off in his new chappals, clattered होता है खटखटाना, ठीक है। When he had clattered off in his new chappals, जब वह अपनी नई चप्पलों के साथ खटखटाते हुए चला गया। She said Mridu come in and have some tiffin. She said वह बोली, मृदु कम इन, मृदु अंदर आओ, एंड हैव सम टिफिन, यहाँ टिफिन का मतलब होता है, है खाना, ठीक है। तो उसने कहा कि मृदु अंदर आओ और कुछ खा लो। ऑनेस्टली ईमानदारी से, how do you children think such of things, how do you children तुम जो बच्चे हो कैसे सोच लेते हो, सच थिंग्स ऐसी चीज़ें। थैंक गॉड भगवान का शुक्र है। योर गोपू मामा तुम्हारे गोपू मामा ने, अ, डज नॉट वियर ही chappal to work, अपने काम पर अपनी चप्पलें नहीं पहनती। शुक्र है भगवान का कि तुम्हारे जो गोपू मामा हैं वो अपने काम पर चप्पलें नहीं पहनते हैं। As she walked toward the kitchen with Mridu and Meena, जैसे ही वह वॉक कर रही थी, जा रही थी, टुवार्ड्स की तरफ, किचन एंड With Mridu and Meena, Mridu और मीना के साथ जैसे ही वह किचन की तरफ जा रही थी, she suddenly began to laugh, वह अचानक हंसने लगी। But she has she is he is always in such a hurry, वह बहुत ह्यूरी, ह्यूरी मीन्स होता है जल्दबाजी, वह हमेशा जल्दबाजी में रहते हैं। To throw off his shoes and socks, अपने जूते और जुराब निकालने की, and get into his chappals, और अपनी चप्पलें पहनने के लिए। वह बहुत जल्दी में होते हैं। थ्रो ऑफ हिज शूज, अपने जूते निकालने की, एंड सॉक्स, और जुराबे निकालने की, and get into his chappals, और अपनी चप्पलों को पहनने की। As soon as he comes home, जैसे ही वह घर आते हैं। What's your mama going to say this evening when I tell him I gave his chappals to the music master? What's your mama going to say, तुम्हारे मामा क्या कहेंगे, दिस इवनिंग, आज शाम को, व्हेन, जब, आई टेल हिम, मैं उसे बताऊंगी, I gave his chappals to the music master, मैंने उसकी जो चप्पलें हैं वो म्यूजिक मास्टर को दे दी। तो प्यारे बच्चों, इस प्रकार अपनी जो कहानी है उसका अंत होता है। एक गिफ्ट ऑफ चप्पल का पता चला। गिफ्ट किसको दिया था? एक भिखारी को गिफ्ट दिया था जिसकी पैरों में बहुत ज़्यादा छाले पड़े हुए थे। तो आप इस कहानी के बारे में क्या सोचते हैं? क्या उन बच्चों ने सही किया था या आपकी नज़र में उन्होंने कुछ गलत किया था? जो भी आपकी राय हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और आपको एक प्लेलिस्ट बना के दे दी जाएगी। अगर आप सारे लेसन को एक साथ पढ़ना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक ले देख लेना, वहाँ से सब कुछ आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, thank you for watching, have a great time, till then bye bye.